बॉलीवुड की एक ऐसी एक्ट्रेस जिसने अपना बच्चा 2 बार खोया है और उसका नाम अक्षय कुमार और बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख से भी जोड़ा जाता है, और एक ऐसी एक्ट्रेस जो अपनी शादी वाली रात ही घर से भाग गई। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं काजल देवगन की। काजल बॉलीवुड की सबसे चुलबुली एक्ट्रेस मानी जाती है। आज हम जानने वाले हैं काजल के जीवन से जुड़ी ऐसी सच्चाई, इसके बारे में शायद आपको भी ना पता हो, और काजल एक फिल्म करने के लिए कितने करोड़ रुपए लेती है, आइए जानते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि काजल के परिवार में ज्यादातर लोग सिनेमा से जुड़े हुए हैं। काजल जब 16 साल की थी तभी उन्होंने अपनी पहली फिल्म बेखुदी को साइन किया था और अपनी पढ़ाई को बीच में ही छोड़ दिया था। हालांकि ये फिल्म उतनी हिट नहीं रही जितनी उससे उम्मीद की जा रही थी, लेकिन काजल की एक्टिंग को देखकर लोगों ने एक बात तो जरूर तय कर ली थी कि कुछ बात तो है इस लड़की में। इसी के चलते इनके पास फिल्मों की लाइन लग गई। इसके बाद 1993 में काजल अब्बास मस्तान की फिल्म बाजीगर में नजर आई। इस फिल्म में उनके अपोजिट थे शाहरुख खान और शिल्पा शेट्टी। काजल की यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हुई और इस फिल्म के बाहर लोगों में शाहरुख और काजल की जोड़ी का क्रेज देखा गया। इसके बाद शाहरुख काजल की जोड़ी ने कई सुपर डुपर हिट फिल्में दी, जिनमें से दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम, my name is Khan वगैरह फिल्में शामिल है। हर फिल्में इनकी जोड़ी को काफी पसंद किया गया। काजल शाहरुख की सबसे बड़ी हिट फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, वो मुंबई में एक मराठा मंदिर जो कि एक सिनेमा हॉल है, उसमें लगातार 1000 हफ्ते तक लगे रहने का रिकॉर्ड बना चुकी है। काजल ने कई और भी हिट फिल्में दी हैं, जैसे गुप्त, दुश्मन, प्यार तो होना ही था, फना, यूमी और हम। काजल की एक्टिंग का तो हर कोई दीवाना है, लेकिन उनकी एक्टिंग का एक शेर देखने को मिला 1997 में आई फिल्म गुप्त में। इस फिल्म में वो नेगेटिव किरदार में दिखाई दी थी और इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्म फेयर पुरस्कार से भी नवाज गया था। वो ऐसा करने वाली पहले एक्ट्रेस बनी। साल 2008 में इन्होंने सामाजिक कार्य के लिए कर्मवीर पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। हिंदी फिल्मों में अपना जलवा बिखेरने के साथ साथ इन्होंने तमिल फिल्मों में भी कम किया है। वैसे काजल की बेहतरीन फिल्मों के बारे में हमने तो आपको बता दिया, लेकिन उन फिल्मों के बारे में भी बताना जरूरी है जिनको वो छोड़ चुकी थी और इनके बदले किसी और हीरोइन ने फिल्म को साइन किया और वो फिल्म सुपर डुपर हिट रही, जैसे कि वीर ज़रा, मोहब्बतें, चलते चलते, दिल तो पागल है, थ्री इडियट्स और कभी अलविदा ना कहना। बात करें अगर काजल की शादी की तो काजल ने अजय देवगन से 24 फरवरी 1999 को मुंबई में शादी की थी। इन दोनों की मुलाकात हुई थी गुंडाराज फिल्म के सर पर और इसी फिल्म से उनकी नजदीकियां बढ़ी और नजदीकियां बढ़ते बढ़ते इतनी बढ़ गई कि इन दोनों को एक दूसरे के बिना जीना मुश्किल लगे लगा। वैसे अजय देवगन और काजल का रहन सहन मिजाज एक दूसरे से बिल्कुल अपोजिट था।
लोगों को तो यह लगता था दोनों की यह जोड़ी ज्यादा लंबे वक्त तक नहीं टिक पाएंगे, लेकिन आज वही जोड़ी बॉलीवुड की खूबसूरत और बेमिसाल जोड़ियां में शुमार की जाती है। जिस समय Kajol और अजय देवगन की शादी हुई थी, उस समय Kajol अपने करियर के टॉपर थी और बहुत से लोगों ने Kajol की शादी के फैसला को गलत ठहराया था। आलोचकों का कहना था कि शादी के बाद Kajol का करियर पूरी तरह से खत्म हो जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ। Kajol ने फिल्मों में कम करना जारी रखा और शादी के बाद बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा थोड़ा ब्रेक लेकर उन्होंने फिल्में की और जो भी फिल्में की है वो सुपरहिट रही है, जैसे कभी खुशी कभी गम, जो कि ब्लॉकबस्टर साबित हुए थे। इसी फिल्म के बाद जो लोग Kajol की फिल्मी करियर पर सवाल उठा रहे थे, उन सब लोगों को एक तगड़ा जवाब मिल गया। ये फिल्म कभी खुशी कभी गम 2001 में आई थी और इसके बाद Kajol ने एक और लंबा ब्रेक लिया। इसी बीच उनकी बेटी नायसा पैदा हो गई और उसके बाद 2006 में उन्होंने एक और फिल्म की, उसका नाम था फनाह, जिसमें उनकी एक्टिंग को देखकर उनके चाहने वाले एक बार फिर से उनकी एक्टिंग पर पूरी तरह फिदा हो गए। इस फिल्म में Kajol ने एक अंधी लड़की का खूबसूरत किरदार अदा किया था और कमाल की एक्टिंग की थी। इस फिल्म के लिए भी Kajol को फिल्म फेयर अवार्ड पर बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड भी मिला था। शाहरुख Kajol की जोड़ी का क्रेज एक बार फिर से देखने को मिला। Film my name is Khan में भी इन दोनों की जोड़ी को काफी पसंद किया गया और साल 2018 में एक और फिल्म आई, फिल्म थी दिलवाले। इसमें शाहरुख खान के अपोजिट नजर आई Kajol. हालांकि इस फिल्म में उनके साथ वरुण धवन और कृति सनो भी थे, लेकिन दर्शकों की निगाहें पूरी तरह टिकी थीं शाहरुख और Kajol की जोड़ी पर। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमल नहीं दिखा पाई, लेकिन दर्शकों को शाहरुख Kajol के फैंस को इत्मीनान और चैन जरूर मिला इनकी जोड़ी को एक बार फिर से सिल्वर स्क्रीन पर देखकर। इस फिल्म के बाद Kajol का फिल्म में ही नजर आई, जिनमें से एक साउथ इंडियन फिल्म थी और एक थी हेलीकॉप्टर इला। इन दोनों फिल्मों में भी Kajol को काफी पसंद किया गया। वैसे Kajol की खास दोस्तों की बात करें तो Kajol के खास दोस्तों में से कला जौहर शुमार होते हैं और करण जौहर Kajol को अपना लकी चार्म मानते हैं। जी हां, उनकी जो पहले फिल्म थी, जी फिल्म को असिस्ट कर रहे थे, वो थी DDLJ और बटर निर्देशक उनकी पहली फिल्म थी कुछ कुछ होता है, और इन दोनों ही फिल्मों में Kajol थी और इसी वजह से शायद करण की कई सारे फिल्मों में Kajol अगर बतौर एक्ट्रेस में लीड किरदार अदा नहीं कर रही है तो छोटे मोटे कामों में या फिर मिनट दो मिनट लिए उनकी झलक जरूर नजर आती है। आइए जानते हैं Kajol के बारे में और भी कुछ इंटरेस्टिंग बातें। दोस्तों, आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि अभिनेत्री Kajol और अभिनेता अजय देवगन अपनी शादी के कुछ घंटे पहले अपने घर से गायब हो गए थे, जहां पर इनका पूरा प्लान था कि अपनी शादी को प्राइवेटली करेंगे। दरअसल ये अपनी शादी की कुछ घंटे पहले मीडिया और फैमिली को शादी का गलत एड्रेस बताकर किसी धर्मशाला में पंजाबी और बंगाली रीति रिवाज से शादी कर चुके थे, जिसकी खबर बाद में इन्होंने अपने परिवार वालों और मीडिया को दी थी। Kajol अजय देवगन ने अपनी शादी के बाद एक बहुत लंबा हनीमून प्लान किया था, जहां पर Kajol और अजय सिडनी घूमने के लिए गए थे। मगर जैसे ही दोनों सिडनी के अलग अलग खूबसूरत जगह पर घूमने लगे तो अजय को अपने मुंबई वाले घर की याद सताने लगी। ऐसे में अजय बीमार पड़ गए और Kajol से ये देखा ना गया।
इसलिए अपनी एक महीने की हनीमून प्लेन को एक हफ्ते में ही छोड़कर मुंबई वापस आ गए थे। दोस्तों, Kajol अपने मिसकैरेज हो जाने के चलते खूब रोई थी। दरअसल साल 2001 में आई फिल्म कभी खुशी कभी गम की शूटिंग के समय Kajol प्रेग्नेंट थी। फिल्म ने इतना स्वीट और चुलबुली Kajol को देखकर कोई पता ही नहीं लगा सकता है कि अपने पहले बच्चे की मां बनने वाली थी। लेकिन जैसे ही फिल्म रिलीज हुई, Kajol के पेट में जोरों का दर्द शुरू हुआ और हॉस्पिटल पहुंचने पहुंचने इनका मिसकैरेज हो गया। इधर कभी खुशी कभी गम के स्टार कास्ट फिल्म के ब्लॉकबस्टर हो जाने पर खुशी माना रही थी, मगर दूसरी तरफ Kajol का रो रो कर बुरा हाल था। और एक बार नहीं बल्कि ये दूसरी बार भी हुआ जब Kajol प्रेग्नेंट थी और किसी प्रॉब्लम के चलते दूसरी बार भी मिसकैरेज हो गया था। लेकिन भगवान की कृपा से आज इनकी बेटी न्यास और बेटा युग है, जो Kajol और अजय देवगन की जान है। तो दोस्तों, ये सच्चाई है, इसके बड़े में बहुत सारे लोगों को नहीं पता। आपको क्या पता था इस बड़े में कमेंट करके जरूर बताना। अब तक के अपने फिल्मी सफर में Kajol ने अपने नाम 6 फिल्म फेयर अवार्ड कर चुकी है। Kajol देवगन एक फिल्म करने के लिए 20 से 25 करोड़ रुपए चार्ज करती है। Kajol ब्रांड इंडोर्समेंट के लिए 2 करोड़ रुपए चार्ज करती है। दोस्तों, Kajol का आज के समय नेटवर्क है 200 करोड़ से भी ज्यादा। तो दोस्तों, आपको Kajol कैसी लगती है और उसकी कौन सी मूवी आपको सबसे ज्यादा अच्छी लगती है, हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करेगा, शेयर करेगा ज्यादा लोगों तक, और ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे फेसबुक पेज को आज ही फॉलो करें। धन्यवाद।